हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान डबल कलर का डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। इस डिज़ाइन को आप गर्ल्स, लेडीज़ और बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको आठ के मल्टीपल फंदे लेने होंगे। इसमें कोई भी फंदा एक्स्ट्रा नहीं लेना होता है। आठ के मल्टीपल देखिए, आप इसमें आठ फंदे गिन लीजिए, फिर से आठ, फिर से आठ, इस तरह से बार बार आपको आठ आठ फंदे इसमें गिनते जाना है। ये डिज़ाइन हमारा सीधी साइड से शुरू होता है। छः सिलाइयों का डिज़ाइन है और बारह सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। बॉर्डर के बाद जब आपको किसी प्रोजेक्ट पर फंदे बढ़ाने हों तो आप इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए, सीधी साइड से ये डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। इसमें हमें डबल धागा नहीं चलाना होता है, बहुत ही आसान तरीके से ये डिज़ाइन बनता है। तो फ्रेंड्स, जो डिज़ाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई वही पहली सिलाई मैं आपको यहाँ से बताऊँगी। तो इसमें मैंने लिए हैं अस्सी फंदे, आठ के मल्टीपल लिए हैं, यानी पूरे एटी फंदे हैं। तो जो डिज़ाइन की पहली सिलाई यहाँ से, वही मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। तो जो आपका बॉर्डर वाला कलर होता है उसी का आप बेस कलर बनाइएगा। तो ये देखिएगा, जो हमारा बॉर्डर वाला कलर है उससे हमारे डिज़ाइन की पहली सिलाई सीधी साइड से पूरी सीधी सीधी बनेगी। बहुत ही आसान सा डिज़ाइन है। इस तरह से धागा पीछे कीजिए और पहली सिलाई को बॉर्डर के बाद आप पूरा इस तरह से सीधा सीधा बुन दीजिए। तो देखिए, मैं इस सिलाई को सीधा सीधा बनाकर कंप्लीट कर देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पहली सिलाई को इस तरह से सीधा सीधा बनाकर कंप्लीट कर लिया। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। दूसरी सिलाई इस डिज़ाइन की पूरी उल्टी बनाई जाएगी। तो इस तरह से धागा अपनी तरफ कीजिए और उल्टा बुनकर सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए, दूसरी सिलाई को हमने उल्टा उल्टा बुन लिया है। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तो तीसरी सिलाई पर आप अपना कोई भी सेकंड कलर जॉइंट कर लीजिए और जॉइंट करने के बाद देखिए, पहला फंदा हमारा एज स्टिच है, इसको हम इस तरह से बुन लेंगे। अब यहाँ से हमारा डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो एज स्टिच के बाद आप छः फंदे सीधे और बनाइए। देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। तो देखिए, पहला फंदा एज स्टिच और उसके बाद हमने छः फंदे सीधे बनाए और फिर दो फंदों को इस तरह से बिना बुने उतार लेंगे। ये जो हमने आठ फंदे का डिजाइन बनाया, अब इसी को बार बार रिपीट करते जाएँगे। तो ध्यान से देखिएगा, छह फंदे सीधे और ये जो धागा है इन दो के पीछे से जाएगा, तो टाइट मत होने दीजिए वरना डिजाइन सुकड़ जाएगा। तो देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। छः फंदे सीधे बनाए और दो फंदों को ऐसे स्लिप कर देंगे। यही आठ आठ फंदे का डिजाइन हमें बार बार रिपीट करते जाना है। फिर से देख लीजिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। छः फंदे सीधे बनाएँगे और दो फंदों को ऐसे स्लिप कर देंगे। तो यही आठ आठ फंदे का डिजाइन बनाते हुए आप इस सिलाई को लास्ट तक बना दीजिए। इसमें हमारे छः फंदे बुने जा रहे हैं और दो फंदों को हम स्लिप कर रहे हैं। बहुत ही आसान सा हमारा डिजाइन है। देखिए दो चार छः बनाए, दो फंदे स्लिप किए, फिर छः फंदों को हम सीधा बुनेंगे और दो फंदों को स्लिप करेंगे। इसको बनाते हुए जब हम लास्ट में आएंगे तो लास्ट में हमारे होंगे सात फंदे। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात, इनको हम सीधा बुन देंगे। तो यहाँ स्टार्टिंग में भी आपके सात फंदे हो गए हैं और लास्ट में भी सात फंदे हो गए हैं। अब आ जाइएगा इसकी चौथी सिलाई और उल्टी साइड पर। चौथी सिलाई पर देखिए धागा आपका पीछे की तरफ रहेगा और इन सात फंदों को आप सीधा बनाइए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। अब आप धागे को अपनी तरफ कर लीजिए और जो फंदे हमने स्लिप किए इनको दोबारा स्लिप कर दीजिए। फिर इनके यहाँ से धागे को आगे की तरफ कीजिए और ये जो धागा इसको टाइट मत होने दीजिएगा। फिर छह फंदों को सीधा बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर हम धागा अपनी तरफ करेंगे और इन दो फंदों को हम स्लिप करेंगे। अब यहाँ से धागे को आगे की तरफ ले जाएंगे और छह फंदों को सीधा बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। पूरी सिलाई अब आपने ऐसे ही बनानी है। बनाए हुए फंदों को आपने सीधा बुनना है, स्लिप किए हुए फंदों को स्लिप करना है। तो अब इसे लास्ट तक बना दीजिए। तो ये देखिए इस तरह से चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। पांचवी सिलाई सीधी साइड पर, पांचवी सिलाई इसकी बिल्कुल तीसरी सिलाई के जैसे बनेगी। देखिए पहला फंदा एज स्टिच, इसको हमने सीधा बुन लिया, आप चाहो तो स्लिप कर लीजिए। अब यहाँ से डिजाइन शुरू हो जाएगा। छह फंदे सीधे एज स्टिच के बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब इन दो फंदों को आप स्लिप कीजिए। बस इसी आठ आठ फंदे के डिजाइन को बार बार बनाइए। छः हमने सीधे बनाने हैं, दो फंदों को स्लिप करना है। पूरी सिलाई आपकी ऐसे ही बनेगी। तो अब आप इस सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। ये हमारे डिजाइन की पांचवी सिलाई है और सीधी साइड है। छः फंदों को सीधा बनाइए, दो फंदों को स्लिप कीजिए। तो ये देखिए पांचवी सिलाई को मैंने बना लिया। अब आ जाइए इसकी छठी सिलाई पर। छठी सिलाई इसकी बिल्कुल चौथी सिलाई के जैसी बनेगी। पहला फंदा इसका एज स्टिच है, उतारिए या आप इसे बना लीजिए। तो देखिए पहला फंदा हमने एज स्टिच सीधा बना लिया, उसके बाद हमारा डिजाइन शुरू हो रहा है। एज स्टिच के बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। एज स्टिच के बाद छः फंदे सीधे बनाए, धागे को अपनी तरफ करेंगे, इन दो फंदों को ऐसे स्लिप कर देंगे। इसके यहाँ से धागे को ऐसे ले जाएंगे और फिर छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। इसी डिजाइन को बार बार हमें रिपीट करना है। धागा अपनी तरफ करके दो फंदों को स्लिप करेंगे, फिर यहाँ से धागे को पीछे की तरफ ले जाएंगे, फिर छः फंदे सीधे। तो ऐसे करते हुए लास्ट तक सिलाई को बना दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारी ये छः सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। अब हमें फिर से इन्हीं छः सिलाइयों को रिपीट करना है। तो ये वाला जो हमारा फर्स्ट वाला कलर है उसको लेंगे और सीधी साइड से पूरी सिलाई को सीधा सीधा बुनकर कंप्लीट कर देंगे। तो ऐसे धागा पीछे करके सिलाई को सीधा सीधा बना दीजिए। तो ये देखिए डिजाइन की सातवीं सिलाई को हमने सीधा सीधा बना लिया। आठवीं सिलाई है और उल्टी साइड है, तो इसे हम बिल्कुल उल्टा बनाएंगे। तो धागा अपनी तरफ कर लीजिए और इस तरह से उल्टा उल्टा बुनकर आप इसकी आठवीं सिलाई को बना लीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आठवीं सिलाई को हमने उल्टा उल्टा बना लिया है। नौवीं सिलाई और सीधी साइड पर आके तो फिर से हम अपना ये जो डार्क वाला कलर है ये लेंगे। आपका जो भी कलर हो वो ले लीजिएगा। ये देखिएगा, एक, दो और ये तीन। इस तरह से स्टार्टिंग के तीन फंदे सीधे बनाकर और यहाँ आपको दो फंदे स्लिप करने हैं, फिर छह फंदे सीधे बनाने हैं। और ये ध्यान रहे कि ये धागा जो यहाँ से जाएगा टाइट नहीं होना चाहिए। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। ये स्टार्टिंग के तीन फंदे छोड़कर दो स्लिप किए, छः सीधे बनाए। यही आठ फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट करते जाना है। तो ये देखिए, दो फंदे हम स्लिप करेंगे, फिर छः फंदे सीधे बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। ये जो हम छः फंदे सीधे बनाएँगे, ये वाला जो हमारा डिजाइन था इनके बीच में आ जाएगा। बस यही डिजाइन अब आप बार बार रिपीट कीजिएगा। दो फंदे स्लिप कर दीजिए, छः फंदे आप सीधे बनाइए। लास्ट में आपके तीन फंदे सीधे आएँगे, जैसे आपके यहाँ पर आए हैं ऐसे ही लास्ट में भी आपके तीन फंदे सीधे आ जाएँगे। तो ये देखिए, नौवीं सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई है, लास्ट में भी तीन फंदे सीधे आ गए। अब आज ये दसवीं सिलाई और उल्टी साइड पर जो बनाए हुए फंदे हैं उनको आप सीधा बना दीजिए, जो स्लिप किए हुए हैं उनको आप फिर से स्लिप कर दीजिए। तो देखिए, स्टार्टिंग के तीन फंदे सीधे बनाए, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदों को ऐसे स्लिप करेंगे, फिर यहाँ से धागे को पीछे की तरफ ले जाएँगे और धागे को टाइट नहीं होने देंगे, फिर छः फंदे सीधे। इसी तरह से आपने इसकी दसवीं सिलाई को कंप्लीट करना है। ये देखिए, छः सीधे बनाए, धागा अपनी तरफ किया, दो फंदों को स्लिप कर दीजिए, ऐसे धागे को पीछे तरफ ले जाकर फिर से आप छः फंदे सीधे बनाइए। तो ऐसे करते हुए जो बनाए हुए हैं उनको सीधा बनाना, स्लिप किए को स्लिप करना है, दसवीं सिलाई को बना दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दस सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। ग्यारहवीं सिलाई सीधी साइड पर, ग्यारहवीं सिलाई इसकी बिल्कुल नौवीं सिलाई के जैसी बनेगी। तो पहले वो ये तीन फंदे हम सीधे बनाएंगे, फिर दो फंदों को स्लिप करेंगे, फिर छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब आप दो फंदों को स्लिप कीजिए, छः फंदों को सीधा बनाइए। पूरी सिलाई आपने ऐसे ही कंप्लीट करनी है। दो फंदे स्लिप करने हैं और छः फंदे सीधे बनाने हैं। तो ये देखिए, ग्यारहवीं सिलाई को मैंने बना लिया। अब आ जाइए इसकी बारहवीं सिलाई और उल्टी साइड पर। ये इसकी लास्ट सिलाई है। तो बनाए हुए फंदों को हमें सीधा बनाना है और स्लिप किए हुए फंदों को स्लिप करना है। तो तीन फंदे सीधे बनाए, धागा अपनी तरफ, दो फंदों को ऐसे स्लिप कर देंगे, फिर यहाँ से धागे को पीछे की तरफ ले जाएंगे, फिर छः फंदे सीधे बुनेंगे। ऐसे करते हुए आप इस पूरी सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। छः फंदे सीधे बनाइए, धागा अपनी तरफ करके दो फंदों को स्लिप कीजिए।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से बारह सिलाइयों में हमारा ये डिज़ाइन ओवर हो जाता है। इन्हीं बारह बारह सिलाइयों को जब आप बार बार रिपीट करेंगे तो इस तरह से आपका बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बनता चला जाएगा। नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग के लिए आपको फिर से सीधी साइड से जो भी आपका बेस कलर हो उससे पूरी सिलाई को सीधा सीधा बनाइए, दूसरी सिलाई उल्टी साइड से उल्टी। अगर फिर भी आपको कोई दिक्कत आती है तो वीडियो को बैक कीजिए और जो मैंने पहली सिलाई आपको बनानी बताई है उसको दोबारा से रिपीट कर लीजिए तो आपका डिज़ाइन रिपीट हो जाएगा। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। और अगर आप चैनल पर न्यू जुड़े हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल की वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.